नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। विरले देश की हैरत अंगेज खबरों की नगरी में आप सबका दिल से स्वागत है। हम, जी हाँ, हम भारतीय सच में यूनिक हैं और हमारा यूनिक सेलिंग पॉइंट है इलॉजिकल होना, अतार्किक होना। अब देखिए ना, देश की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल किस तरह से होड़ ले रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से। होड़ है कौन बड़ा इलॉजिकल दावा करता है और दोनों के बीच जो होड़ लगी है उसमें जो गुजरात चुनाव अपनी भूमिका निभा रहा है वह तो इस पूरे कॉन्टेस्ट को और दिलचस्प बना रहा है। देखिए किस तरह से दिल्ली और पंजाब में आम आदमी पार्टी की जो सरकार चल रही है उसके जो मुखिया हैं उन्हें अचानक ही यह इल्हाम होता है कि देश की अर्थव्यवस्था बैठ रही है, रुपया गिर रहा है और फिर वह जो दावा करते हैं वह वाकई उनका मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है।
आज मेरी केंद्र सरकार से, प्रधानमंत्री जी से अपील है, भारतीय करेंसी के ऊपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है, वो वैसे ही रहनी चाहिए, लेकिन दूसरी तरफ श्री गणेश जी की और श्री लक्ष्मी जी की तस्वीर भारतीय करेंसी के ऊपर लगाई जाए। जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए, भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स की ज़रूरत है, लेकिन उसके साथ-साथ देवी देवताओं के आशीर्वाद की भी ज़रूरत है।
आप जब यह वीडियो देख रहे हैं अरविंद केजरीवाल जी का, जिस समय वह प्रवचन दे रहे हैं और अपना मास्टर स्ट्रोक प्रधानमंत्री जी को बता रहे हैं, उस समय इस फ्रेम में दो तस्वीरें और विराजमान हैं, एक अंबेडकर और एक भगत सिंह। अब देखिए अंबेडकर जो पैदा हिंदू हुए और जिन्होंने ऐलानिया तौर पर हिंदू धर्म का त्याग किया और बौद्ध धर्म अपनाया, वजह साफ बताई कि हिंदू धर्म में जिस तरह से जातिगत गंदगी है उसे वह बर्दाश्त नहीं कर सकते, वह हिंदू के तौर पर मरना नहीं चाहते। आजीवन जाति प्रथा उन्मूलन के लिए काम करते रहे। हिंदू धर्म की पहेलियां, रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म जैसी क्रांतिकारी किताब लिखी। और भगत सिंह जो घोषित तौर पर नास्तिक थे, भगत सिंह जिन्होंने खुलकर बताया था कि सिर्फ गुलामी अंग्रेजों की ही नहीं, जो काले हिंदुस्तानी हैं वह भी भारतीयों का किस तरह से शोषण करना चाहते हैं, किस तरह से धर्म को इस्तेमाल कर रहे हैं, इन सबके ऊपर ये दोनों शख्स अपने जीवन में खुलकर बोलते रहे, बात करते रहे। अब अरविंद केजरीवाल जी भूल गए कि जो दो फोटो उन्होंने लगाई हैं, ये दो फोटो कुछ मूल्यों का प्रतिनिधित्व करती हैं और वह इस समय जिस होड़ में लगे हुए हैं, जिस बेशर्म होड़ में लगे हुए हैं कि किस तरह से, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो, वह जितना उग्र हिंदुत्व का एजेंडा चला रहा है, उनके दिमाग में जो चीज ना आई हो वह कार्ड अब अरविंद केजरीवाल खेलेंगे और खेलने पर उतर आए हैं। अब आपको यह वीडियो देखते हुए कम से कम याद आएगी हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन। देखिए वह भी किस तरह से निवेशकों से अपील कर रही थी कि उन्हें हनुमान जी को याद करना चाहिए और हनुमान जी की तरह अपने बल पर भरोसा करते हुए अर्थव्यवस्था को ऊपर उठाना चाहिए। क्या जबरदस्त बात है कि दोनों ही लोग होड़ लगा रहे हैं, प्रवचन दे रहे हैं और बता रहे हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था और भारतीय रुपया बाकी किसी वजह से नहीं ऊपर उठेगा, वह उठेगा भगवान की शरण जाने में। देखिए यह वीडियो।
When countries and industries abroad think this is the place to be in now, at this time, FDIs are coming, FPIs are coming, it's all, the stock market is so confident, the Indian retail investor believes in them. Is, is it like Hanuman, you don't believe in your own capacity, in your own strength? And uh, has they got to be somebody, you know, standing next and say, hey, you are Hanuman, do it. And who's that uh, person who's going to tell the Hanuman? It can't certainly be the government.
दोस्तों, सवाल सिर्फ रुपए पर लक्ष्मी गणेश की फोटो लगाने का नहीं है। सवाल यह है कि किस तरह से एक जो अभूतपूर्व संकट भारतीय अर्थव्यवस्था के सामने है, जो बेरोजगारी है, महंगाई है, जो लगातार रुपए की कीमत गिर रही है अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में, उसे संभालने के लिए, आगे का रास्ता निकालने के लिए जो बुनियादी कदम उठाए जाने चाहिए, उनसे मुंह चुराकर आस्था की शरण में जाकर हिंदू वोटों को अपने पास खींचने की तुरप का पत्ता जैसा उन्होंने फेंका है, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि जो भीड़ चल रही है, जो भीड़ तंत्र है, उसमें अगर वह यह दाव चलेंगे तो जिस तरह से नफरती ब्रिगेड हिंदू मुसलमान के बीच में भेद करके वोटों की राजनीति कर रही है, उसमें अरविंद केजरीवाल बाजी मारना चाहते हैं। और देखिए, यह सिर्फ एक ही सुझाव नहीं है, इससे पहले गुजरात चुनाव के मद्देनजर वो लगातार गुल खिलाते जा रहे हैं। कृष्ण जन्माष्टमी में अरविंद केजरीवाल खुद कृष्ण का अवतार बन गए और उन्होंने यह ढोंग रचा कि किस तरह से कंसों का वध करने के लिए भगवान के आदेश पर उन्हें सीधे-सीधे गुजरात में भेजा गया है। यह सारा जो नैरेटिव है, यह सारा नैरेटिव भारतीय लोकतंत्र, भारत के संविधान के खिलाफ है, क्योंकि अभी तक तमाम हमलों के बावजूद इंडियन स्टेट, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय राज्य, भारतीय संविधान धर्मनिरपेक्ष राज्य है और इसमें इस तरह से खुलेआम हिंदुत्व की भावना को फैलाकर प्रचार प्रसार करना निश्चित तौर पर भारतीय लोकतंत्र के खिलाफ है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये सब कुछ जो चल रहा है, यह जो इलॉजिकल अतार्किक सुझाव हैं, यह जो अतार्किक तौर तरीके हैं, इन्हीं तौर तरीकों ने कोरोना के समय प्रधानमंत्री ने जब कहा कि आप थाली बजाइए और कोरोना भाग जाएगा, तो लोगों ने थालियां बजाई, लेकिन उससे कोरोना भागा नहीं। लेकिन बड़े पैमाने पर ये जो इलॉजिकल सोच, अवैज्ञानिक सोच है, यह एक भीड़ तंत्र को पैदा करती है। अब आप देखिए कि यह जो भीड़ तंत्र है, यह किस तरह से वोटों में तब्दील होता है, इसकी बात बिल्कुल अलग ढंग से हो रही है। और यहां पर अरविंद केजरीवाल की जो भिड़ंत है वह भारतीय जनता पार्टी से है। भारतीय जनता पार्टी जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करती है, घोषित तौर पर 18-20 करोड़ लोग उसके सदस्य हैं और ऐसे में उनके जो भक्तगण हैं वह निश्चित तौर पर इससे भी कई ज्यादा होंगे। वहां पर यह जो इलॉजिकल डिबेट की होड़ है, यह निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में और ज्यादा कुरूप होगी और और ज्यादा विभाजनकारी होगी। दोस्तों, अंततः कांग्रेस को एक पूर्णकालिक अध्यक्ष मिल गया, Mallikarjun Kharge के रूप में। चुनाव हुआ शशि थरूर और खड़गे के बीच और खड़गे जीतकर सामने आए। और निश्चित तौर पर जिस तरह से यह पूरा का पूरा प्रोसेस हुआ, पूरी की पूरी प्रक्रिया अपनाई गई, यह कांग्रेस के लिए ऐतिहासिक है, क्योंकि हम सब ने देखा कि लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो या उनकी पूरी टीम, वह कांग्रेस के ऊपर हमलावर परिवारवाद को लेकर थी और शायद यह एक डिफेंस, यह एक रक्षात्मक स्थिति में कांग्रेस को डाल रहा था। और कांग्रेस ने जिस तरह से एक दलित व्यक्ति को अपने अध्यक्ष के रूप में चुना और साथ ही साथ यह भी साफ किया कि यह शख्स वह है जिसका बहुत लंबा संसद के भीतर और संसद के बाहर भूमिका रही है, बहुत लंबी पारी खेली है, राजनीतिक पारी खेली है खड़गे जी ने। और ऐसे में कांग्रेस की जो अभी अध्यक्ष सोनिया गांधी रही हैं, उन्होंने जिस तरह से इसे एक ऐतिहासिक क्षण बताया, क्योंकि हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि यह दोनों प्रक्रियाएं उस समय हुई जब कांग्रेस के भीतर सांगठनिक ढांचे की पूरी बड़े पैमाने पर फेरबदल चल रही थी और साथ ही साथ Rahul Gandhi के नेतृत्व में Bharat Jodo Yatra चल रही है। यानी जो हमला है उसे झेलने के लिए कांग्रेस दो तरफा लड़ाई लड़ने के लिए मैदान में दिखाई दे रही है। हालांकि अभी भी कांग्रेस की स्थिति को लेकर जो चिंताएं हैं वह बरकरार हैं और किस तरह से जो लोकतंत्र पर हमला है उससे निपटने में कांग्रेस सक्षम हो पाएगी, यह देखना अभी लोगों को बाकी है। दोस्तों, अब मैं आपके साथ साझा कर रही हूं तीन परेशान करने वाले वीडियो। यह तीन वीडियो बता रहे हैं कि हम, आप और हमारा मुल्क कहां खड़ा हुआ है और किन परिस्थितियों से देश गुजर रहा है। यह इसलिए जरूरी है क्योंकि इस समय देश में बहुत जबरदस्त सेलिब्रेशन का मोड चल रहा है। हमारे यहां भक्तगण यह दावा कर रहे हैं कि उन्होंने यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन में एक हिंदू को प्रधानमंत्री बना दिया है और इस तरह से गुलामी का बदला लिया है। उस पर बात करने से पहले सबसे पहला वीडियो बलात्कारी और हत्यारे गुरमीत राम रहीम का वीडियो है, जिन्हें बिल्कुल राजनीतिक कारणों से जेल से बाहर निकाला गया। 40 दिन का फरलो आया उनके लिए ताकि हरियाणा में जो उपचुनाव है उसे प्रभावित किया जा सके। और आप देखिए कि यह शख्स जिस पर एक हिंदू लड़की का बलात्कार करने का दोष साबित हो चुका है, वह पूरी निर्लजता से इस तरह का वीडियो जारी करता है। उसके फॉलोअर्स, उसके अंधभक्त और ज़्यादा उन्माद में आते हैं। इस पर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। यह वीडियो बता रहा है कि जेल के भीतर जो लोग हैं वह किन आरोपों में हैं और जेल से बाहर क्यों बलात्कारी और हत्यारे घूम रहे हैं। यह दूसरा वीडियो अयोध्या से आया है। जी हां, उसी अयोध्या से जहां पर तकरीबन 15 लाख दिए जलाए गए थे, दीपावली का उत्सव मनाया गया था और एक आकलन के मुताबिक करीब साठ हजार लीटर सरसों का तेल खपाया गया था इन दियों को जलाने में। और देखिए, यह दिए जलने के बाद जो लोग इन जले हुए दियों से सरसों का तेल बटोर रहे हैं, वे कह रहे हैं कि भारत का असल विकास, असल दीपावली यहां पर है। शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अगर इस वीडियो को देखें तो उनके लिए मुश्किल होगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स में जिस तरह से भारत की स्थिति भुखमरी के कगार पर खड़े देश के रूप में हुई है, उससे जो इनकार भारत सरकार ने किया, यह वीडियो बता रहा है कि भारत का आम भारतीय नागरिक किन परिस्थितियों में रह रहा है और जो दीपावली का जश्न अलग-अलग कपड़ों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मना रहे हैं, उसकी हकीकत क्या है, उसकी कीमत कौन चुका रहा है। और यह तीसरा वीडियो, तीसरी खबर मध्य प्रदेश के दमोह से आई है। यहां दलित समाज के तीन लोगों की बर्बर हत्या हुई है और इसका जिक्र इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि लगातार जो दिखाई दे रहा है कि मध्य प्रदेश बहुत भीषण रूप से जातिगत हिंसा और सांप्रदायिक हिंसा की प्रयोगस्थली बन गया है। तकरीबन रोजाना वहां इस तरह की बर्बर घटनाएं हो रही हैं और आरोपियों के खिलाफ कोई कार्रवाई होती दिखाई नहीं दे रही। दोस्तों, जब इलॉजिकल या अतार्किक होने की बात आती है तो हम कोई हद पार करने को तैयार होते हैं। जैसे देखिए कि हमारा पूरा देश और ख़ास तौर से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज़, मीडिया घराने, हम सब इस बात पे बहुत गर्व महसूस कर रहे हैं कि ब्रिटेन को हमने एक हिंदू प्रधानमंत्री दिया और इसे लेके अलग-अलग ढंग के लॉजिक, इलॉजिक पेश किए जा रहे हैं, तर्क कुतर्क किया जा रहा है कि ऋषि सुनक कितने भारतीय हैं, जबकि तथ्य सबके सामने है। हम यहाँ चर्चा ऋषि सुनक के प्लस और माइनस पॉइंट्स पे नहीं कर रहे। हम यहाँ चर्चा आपसे सिर्फ इस बात पे करना चाहते हैं कि ऋषि सुनक को जो लोग हिंदुस्तानी मान रहे हैं, वो ये भूल जाते हैं कि यही देश और यही ब्रिगेड का मोवेश सोनिया गांधी को हिंदुस्तानी मानने पर आज भी कतराती है, जबकि वह भारत की बहू हैं। और ऋषि सुनक, जिनके दादा दादी भारतीय मूल के थे, अविभाजित भारत के हिस्सा थे, क्योंकि आज वह हिस्सा पाकिस्तान में पड़ता है। और उसके बाद वे चले गए केनिया, केनिया से फिर वे गए यूनाइटेड किंगडम्स, ब्रिटेन, जहां ऋषि सुनक का जन्म हुआ। ऋषि सुनक वहां के नागरिक हैं। यह सब सबको पता है, लेकिन फिर भी जब हमें झूठा गर्व करना होता है, झूठे तर्क रचने होते हैं, तो आप देखिए यह जो पूरी ब्रिगेड है यह हमें और आपको समझाने पर आमादा है कि ऋषि सुनक गुलामी का बदला लेने आए हैं। और ये तमाम तर्क दूसरे ढंग का एक छद्म, एक झूठ हमें और आपको परोस रहे हैं। वजह बहुत साफ है कि देश की अर्थव्यवस्था रसातल में जा रही है, रुपया गिर रहा है और हमें आपको इसकी चिंता करने के बजाय गर्व का चोगा ओढ़ लेना चाहिए कि हम इतने सक्षम हो गए हैं कि ब्रिटेन में एक हिंदू प्रधानमंत्री दे रहे हैं। यह जो इलॉजिकल पूरा का पूरा विमर्श है, यह दरअसल हमारे और आपके खिलाफ ही है, इस देश के खिलाफ है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick और Khoj Khabar, ताकि सच को इसी बेबाकी के साथ आपके साथ हम रख पाएं, पेश कर पाएं। शुक्रिया।